हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Topic Study में स्वागत करता हूं। दोस्तों, railway group D का 19 September St Shift का भी एग्जाम हो चुका है और मुझे बहुत सारे क्वेश्चन मिल गए हैं जीके के और साइंस के, और इससे नेक्स्ट वीडियो में आधा घंटे बाद ही आपको मिलेगी मैथ की वीडियो और Reasoning की वीडियो, तो उन वीडियो को भी जरूर देख लीजिएगा। और आगे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन लेने के लिए नीचे रेड कलर का बटन दबा करके बेल आइकन को जरूर ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि आपके पास नोटिफिकेशन नहीं पहुँच पा रहे, बहुत से बच्चे बोल रहे हैं, तो अपनी बेल आइकन को चेक कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, आशा करता हूं कि आप इसको बिल्कुल पूरा करेंगे। वीडियो को लाइक और दूसरों को शेयर कर दीजिएगा, दूसरों को फायदा हो जाएगा और मुझे मोटिवेशन मिलेगा अगर आप लाइक करेंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, J and K Jammu and Kashmir high court की पहली महिला जज, ये क्वेश्चन आपका रिपीट हो गया, गीता मित्तल इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑपरेशन दुर्गा की शुरुआत कहाँ पर की गई थी? तो ये हरियाणा राज्य में की गई थी और ये आपका जो यूपी में रोमियो स्क्वाड स्टार्ट हुआ था उसके बाद ये हरियाणा में किया गया था, ठीक है। बॉलीवुड की सबसे महंगी फिल्म कौन सी है? तो ये आपका ईयर नहीं बताया यहाँ पे, अगर 2017 की बात की जाए तो बाहुबली रही थी, ठीक है। नेक्स्ट आपका आईपीएल 2018 का विनर कौन सी टीम रही? तो चेन्नई सुपर किंग आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आईपीएल से रिलेटेड कई क्वेश्चंस आ रहे आ रहे हैं आपके, तो एक बार देख लीजिएगा। नेक्स्ट है आपका सबसे ज़्यादा बार आईपीएल किसने जीता? तो ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि सबसे ज़्यादा बार आईपीएल जीतने वाली टीम अभी तक कौन सी है। जीएसटी मॉडल कितने हैं? तो टू टाइप जीएसटी मॉडल है, ठीक है, सीजीएसटी और एसजीएसटी, यानी कि central good and service tax और state good and service tax. तो ये आपको टू लगाना था वहाँ पे अगर इस तरीके से दे रखा था। नेक्स्ट आपका जीएसटी लगाने वाला सबसे पहला राज्य असम हो जाएगा। ये क्वेश्चन आपका कई बार आ चुका है और आगे भी आ सकता है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। मेंडलीफ की आवर्त सारणी में कितने एलिमेंट थे? तो 63 इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और देखिए दोस्तों, इसकी पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दे रखा है और डिटेल में मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के एंड में, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। नेक्स्ट आपका काइनेटिक एनर्जी से रिलेटेड एक क्वेश्चन था, अब क्वेश्चन नहीं पता है तो आप देख सकते हैं कि काइनेटिक एनर्जी को एक बार पढ़ के चले जाइएगा, उससे मेन मेन सी चीज़ें, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, एमोएबा किस तरीके से विभाजित करता है? बाइनरी फिजन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इंसुलिन कहाँ से स्राव स्रावित होता है? ये आपका अग्नाशय इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बुलेटिन ऐप की शुरुआत किसके द्वारा की गई? तो ये आपका गूगल के द्वारा की गई है, गूगल से भी आपका क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। नींद की बीमारी को क्या बोला जाता है? इंसोमिया आपको राइट आंसर लगाना था वहाँ पे, अगर ऑप्शन में इंसोमिया दे रखा था, ठीक है। मानव हृदय में कितने कक्ष होते हैं? तो यार ये तो सभी को पता है, इस टाइप के क्वेश्चन बहुत ही इजी इजी से पूछे जा रहे हैं, ठीक है, चार होते हैं। देखिए कुछ जो आपके पॉइंट हैं इस जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ क्वेश्चंस, इनमें नोट कर लीजिए कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं और उससे रिलेटेड क्वेश्चन आप पढ़ के देखिए, ठीक है। जैसे पॉइंट है उस पॉइंट को डीपली पढ़ लीजिए, ठीक है, तो आप डेफिनेटली मतलब अच्छा स्कोर कर पाएंगे। क्योंकि analysis का मतलब ये नहीं कि ये क्वेश्चन आपको नेक्स्ट शिफ्ट में मिल जाएंगे, फिर मतलब एक दो क्वेश्चन रिपीट हो रहा है वो शुरू से देखी जा रही है, बट सारे क्वेश्चन रिपीट नहीं होंगे। सारे क्वेश्चन तो आपको तब रिपीट लगेंगे जब आप ये टॉपिक पढ़ लेंगे अच्छे से, ठीक है।
ये हो गया आपका एंड्रॉयड ओरियो का, एंड्रॉयड का कौन सा वर्जन है, ये पंद्रहवा वर्जन है एंड्रॉयड का, ठीक है। तो ये भी आपका क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। भारत की हाईएस्ट पेड एक्ट्रेस कौन है? तो ये दीपिका पादुकोण इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। असम के राज्यपाल कौन है? तो राज्यपाल से भी एक क्वेश्चन आपका फिक्स है जो आना ही आना है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? जगदीश मुखी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका देखिए ये भी पूछा जा सकता है, असम के सीएम कौन है? सर्बानंद सोनोवाला, ये हो जाएगा आपका, ठीक है। जिस स्टेट का आपको राज्यपाल या सीएम पूछ लिया गया है, ठीक है, तो आप उसका दूसरी चीज़ जरूर याद कर लीजिएगा क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा नेक्स्ट शिफ्ट में, ठीक है। तो सेकंड शिफ्ट में आपका ये आ सकता है। भारी पानी का रासायनिक नाम कल भी पूछा गया था, डी टू ओ हो जाएगा आपका राइट आंसर, ठीक है। प्रकाश संश्लेषण के दौरान किसका प्रयोग नहीं होता है? तो आपको ऑप्शन दे रखे होंगे वहाँ पे, ओ टू राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सबसे बड़ा बैंकिंग घोटाला किसने किया? तो नीरव मोदी ने, ठीक है, नीरव मोदी ने किया है सबसे बैंक, बड़ा बैंकिंग घोटाला। एक था यहाँ पे मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? सेरेब्रम, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए मतलब आपका बायोलॉजी से क्वेश्चंस देखे जाएं तो हृदय से आया है, ठीक है, मस्तिष्क से आया है, तो ये कुछ आपका बायोलॉजी का पार्ट हो गया। फिर अगर बात की जाए आपका फिजिक्स की तो आपका वहाँ पे पूछा जा, जा रहा है पीरियोडिक टेबल, और बात की जाए तो पीरियोडिक टेबल से आपके बताए जा रहे पाँच से छः क्वेश्चन थे, तो आप देख सकते हैं कितनी इंपॉर्टेंट है पीरियोडिक टेबल, एक बार उसको जरूर देख लीजिएगा। और मैं पीडीएफ लगातार और इंपॉर्टेंट चीज़ें लगातार आपको शेयर कर रहा हूँ टेलीग्राम में, वहाँ पे पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं आप, पुरानी भी और जो नई नई मैं अपलोड कर रहा हूँ, तो उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसका, ठीक है। नेक्स्ट आपका आवर्त सारणी में टेढ़ी मेढ़ यानी कि जिग जैग लाइन क्या दर्शाती है? तो आपने देखा होगा जब पीरियोडिक टेबल होती है तो उसमें जिग जैग इस तरीके से लाइन होती है, तो वो क्या दर्शाती है? धातु को अधातु से अलग करती है, तो ये राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ आपको ऑप्शन देखना था वहाँ पे किस टाइप के ऑप्शन थे। एक था आपका हाइड्रा किस तरीके से विभाजित करता है, तो बडिंग इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग, ठीक है। एक था आपका पंद्रह से सोलह की एज में बॉयज में कौन सा हार्मोन रिलीज होता है? टेस्टोस्टेरोन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है भाई। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आपका कौन सा विटामिन फलों और सब्जियों से नहीं मिलता है? तो ये सभी को पता है आपको, विटामिन डी हमें धूप से मिलता है, तो ये फलों और सब्जियों से नहीं मिलता है, तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका टमाटर में कौन सा एसिड होता है? ऑक्सेलिक एसिड होता है। और देखिए दोस्तों अभी आपका अगर देखा जाए एक टॉपिक और बढ़ गया है विटामिन। विटामिन से अभी कोई क्वेश्चंस देखने को नहीं मिल रहा था, बट कल की शिफ्ट में भी विटामिन से क्वेश्चन आया है और आज की शिफ्ट में भी विटामिन से क्वेश्चन आया है। पहले दिन विटामिन से कोई क्वेश्चन नहीं था, तो विटामिन जो मेन मेन है वो आप पढ़ ली पढ़ ही लीजिए, और शायद आपने पढ़ भी रखे होंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपका O2 का मोलिक्यूलर मास क्या होता है? ये आपका 32 होता है, तो राइट आंसर 32 हो जाएगा, ठीक है। हेलोजन कौन से ग्रुप में होता है? ये क्वेश्चन आपका डेली आ रहा है, ठीक है, और शायद ये पता नहीं अब कैसे मतलब बच्चे भेज रहे हैं, तो इसका मतलब आ ही रहा होगा, ठीक है। तो 17 हो जाएगा, तो डेली आ रहा है, तीन दिन से मैं देख रहा हूँ इसको, डेली ये क्वेश्चन आ रहा है, तो आप इसको ध्यान रखिएगा।
पीलिया में सबसे ज़्यादा कौन सा अंग प्रभावित होता है? यकृत होता है सबसे ज़्यादा प्रभावित पीलिया में, ठीक है। और देखिए दोस्तों, मैं बिल्कुल डायरेक्ट लिख करके क्वेश्चन लाता हूँ, तो क्वालिटी पे मत जाइएगा कि मैं आपको यहाँ पे टाइप करके नहीं लेके आ रहा हूँ, क्योंकि टाइप करने में थोड़ा टाइम लगेगा, थोड़ा क्वेश्चन कम आएंगे और आप तक पहुँचा पहुँचने में भी टाइम लगेगा। तो आप मैं हाथों से लिख के ले आ रहा हूँ, तो इसको ऐसे मत सोचिएगा कि मैं हाथों से लिख के ला रहा हूँ, ठीक है। बस आप थोड़ा सा सपोर्ट करेंगे तो मैक्सिमम क्वेश्चन कलेक्ट करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। बावनवा ज्ञान ज्ञानपीठ पुरस्कार किसको मिला है? प्रोफेसर साग घोष को, ठीक है। नेक्स्ट आपका, खट्टे दूध में कौन सा अम्ल पाया जाता है? खट्टे दूध में कौन सा एसिड पाया जाता है? लैक्टिक एसिड सभी को पता है, ठीक है। दूध की जितनी भी चीज़ें होती है उसमें लैक्टिक एसिड ही होता है। फिर एक नेक्स्ट है आपका, जेनेटिक कोड की खोज किसने की थी? ये क्वेश्चन मैं आपको कल भी बताया था, तो देखते हैं कितने बच्चे इसका राइट आंसर कर पाते हैं। इसका राइट आंसर मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में। विश्व की सबसे भारी धातु कौन सी है? ओस्मियम, यह इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये शायद कल भी क्वेश्चन आया था। तो कई क्वेश्चन तो देखिए रिपीट हो रहे हैं और कई क्वेश्चन के टॉपिक रिपीट हो रहे हैं। अगर आप एनालिसिस को ध्यान से देख रहे हैं और उसको उसके बाद पढ़ाई भी कर रहे हैं, ठीक है, यानी कि पाँच जो मैं दस पंद्रह मिनट की वीडियो डाल रहा हूँ इसको देखने के बाद आप पढ़ाई नहीं करते हैं और उस टॉपिक्स को नहीं पढ़ते हैं, तो एनालिसिस का कोई फ़ायदा नहीं है। एनालिसिस को देखने के बाद में उसको फिर डीपली अपने या तो देखिए नेट पे पढ़िए या फिर बुक को खोल के वहाँ पे टॉपिक उसको गहराई से पढ़ लीजिए। गहराई से भी नहीं, मतलब उसको पढ़ जरूर लीजिए क्योंकि इधर उधर से उसके क्वेश्चन मिल जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपका टंगस्टन का गलांक गलनांक पॉइंट कितना होता है? तो 3422 डिग्री सेल्सियस ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है भाई। मैं आपको एक उसके ये मैथ के भी बता देता हूँ, ठीक है। मैथ के कुछ टॉपिक्स जो मुझे पता चल गए मैथ की, वैसे वीडियो तो मैं नेक्स्ट लेके आने वाला हूँ, बट आप टॉपिक देख लीजिए। पाइप एंड सिस्टम से क्वेश्चंस आ रहे हैं दोस्तों, जितना मैंने करा रखा है उससे कुछ बार नहीं आ रहा है। बहुत सारे बच्चे जो क्वेश्चंस भेज रहे हैं बोल रहे हैं कि सर हमारी रीजनिंग और मैथ बहुत अच्छे से कवर हो जा रही है, और जितने आपने करा रखे हैं क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चन की बस डिजिट चेंज है, बिल्कुल वैसे का वैसे ही है। और पंद्रह जो मैंने पंद्रह वीडियो डाली थी क्रैश कोर्स की, उसमें से तो बहुत सारे क्वेश्चंस मिल रहे हैं, तो उनको जरूर देख लीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी वीडियोज़ के मैंने लिंक दे दिए हैं, उनको बिल्कुल भी छोड़ के मत जाइएगा, बहुत सारी हेल्प आपकी हो जाएगी, ठीक है। टाइम एंड वर्क से आपके क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, टाइम स्पीड डिस्टेंस से क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। एस आई सी आई से आपके क्वेश्चन आए हैं, एज से आपका क्वेश्चन आया है, ठीक है। एक दोस्तों मीन, मीडियन और मोड, देखिए मीडियन से आपका क्वेश्चन आया, मोड से कल आया था और मीन से उससे पहले आया था। तो आपने देखा पहले दिन सबसे पहले मीन था, कल मोड था, आज मीडियन से क्वेश्चन आ रहा है। तो तीनों मैंने पढ़ा रखे हैं आपको, ठीक है। तो एक बार इनको भी रिवाइज कर लीजिएगा, अगर आपको नहीं पता है तो एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। वैसे क्वेश्चन बहुत आसान आ रहा है, अभी क्वेश्चन तो एग्जैक्ट नहीं पता चला है, मैं अपनी तरफ से लेकर आ जाऊंगा कोई मीन मीडियन का, ताकि आपको थोड़ा पता भी चल जाए।
एलसीएम एचसीएफ से आपके क्वेश्चंस आ रहे हैं, ठीक है, मेंसुरेशन से भी क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं, सिंप्लीफिकेशन से देखने को मिल रहे हैं, ठीक है, ट्रिग्नोमेट्री से भी और प्रॉफिट एंड लॉस से भी क्वेश्चंस मिल रहे हैं। तो कुछ टॉपिक जो मैंने आपको बताए हैं इनको तो जरूर एक बार रिवाइज कर लीजिए अपने, ठीक है, जो भी आपने नोट्स बना रखे होंगे जो भी। और बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि कहाँ से मिलेगी पीडीएफ। पीडीएफ मैं आपको हर एक वीडियो के एंड में बता ही रहा हूँ कि कहाँ से मिलेगी। टेलीग्राम जो Join कर लीजिए, यहाँ पे मैं अभी सुबह भी पीडीएफ डाली है, शाम को भी डालता हूँ, जिस टाइम भी, अभी इसकी पीडीएफ भी मैं वहाँ पे डाल दूंगा, ठीक है। तो बार बार वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ती है, एक बार आप वीडियो देख लीजिए और उसके बाद फिर अपना पीडीएफ से पढ़ लीजिए, ठीक है। सारे के सारी वीडियो वीडियोस की पीडीएफ आपको पूरे दिन में मिल जाएगी, जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सारी पीडीएफ है, तो इनको उठा के आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। और Online test अगर आपने अभी तक बाई नहीं किया है, देखिए बच्चों की क्या प्रॉब्लम आ रही है, एक बच्चे ने बोला सही में सीरियसली ये बोला कि सर मैंने Online test आपने जो बोला था वो मैंने नहीं लगाया है, तो उससे मेरी कहीं ना कहीं मतलब टाइम बहुत ज़्यादा लगा है। तो अगर आप Online test लगा के जाएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि वहाँ पर बैठने के बाद ना क्या एक इन्वायरमेंट से जो क्रिएट होता है एग्जाम का, उसमें टाइम बहुत ज़्यादा कंज्यूम होता है, ठीक है। आप क्वेश्चन को करने की कोशिश करते हैं उसमें भी टाइम लगता है, जो क्वेश्चन आप बहुत जल्दी कर लेते थे। तो Online test एक बार लगा के देख लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दे रखा है मैंने, जिसमें तीस टेस्ट है, वन फोर्टी नाइन रुपीज़ उसकी प्राइस है, बट वो वन ट्वेंटी रुपीज़ में हो जाएगा अगर आप इस कोड को वहाँ पे भर देते हैं, ठीक है। इसको ये Discount code है जिसमें आपको बीस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ये पूरा प्रोसेस है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए आशा करता हूँ कि आपने वीडियो को लाइक शेयर कर दिया, अगर नहीं किया तो कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, अभी आधे घंटे बाद ही मैं मैथ की वीडियो लेकर आ रहा हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। Thank you so much video को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।